तो दोस्तों आज है सिक्स अप्रैल 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो चलिए एक एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इंडिया का largest individual company Reliance industry limited के ऊपर। आज मार्केट के अंदर भी काफ़ी अच्छा तेज़ी देखने को मिला, उसके साथ साथ रिलायंस की शेयर भी थोड़ा बहुत ऊपर आके क्लोजिंग दिया, लगभग दो हज़ार तीन सौ चालीस रुपये पे, लगभग 0.61% तेज़ी के साथ। दो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, एक एक करके शेयर करूंगा, उसके बाद शेयर के ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहला अपडेट दोस्तों रिलायंस जियो के ऊपर। तो जैसे कि आप, आप न्यूज़ का हेडलाइन देख सकते हो, Reliance Jio raises five billion dollar massive दोस्तों यहाँ पे फंड रेज किया है लोन के रूप में। जैसे कि आप देख सकते हो article, Reliance Industry Limited and its telecom arm Jio Infocomm have raised a total of $5 billion in back-to-back foreign currency loan, the largest syndicated loan in India's corporate history, source said. तो बेसिकली ये सारे कंपनी लोन लिया है, तो बेसिकली कंपनी का जो फाइव जी सर्विस है उसको और ज़्यादा बढ़ाने के लिए, मतलब एक्सपैंड करने के लिए। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे बिजनेस और भी ज़्यादा एक्सपैंड होगा, आखिर आपको फ़ायदा जरूर मिलेगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट यह है कि फिर से कंपनी एक न्यू बिजनेस के ऊपर एंट्री लिया। जैसे कि आप देख सकते हो ये आज का अपडेट है six April two thousand twenty three। Reliance entity to enter ice cream market soon in Gujarat. तो अपना एक न्यू ब्रांड दोस्तों यहाँ पे लॉन्च कर सकता है बहुत जल्दी, जिसका नाम होगा इंडिपेंडेंस। अब देखिए ये ब्रांड को लास्ट ईयर लॉन्च किया था, ध्यान से पढ़ना, बट एंट्री दोस्तों अभी तक नहीं लिया, but may soon enter the first growing ice cream market. तो यहाँ पे बहुत जल्दी दोस्तों आइसक्रीम मार्केट के ऊपर कंपनी एंट्री लेने जा रहा है। और लास्ट एक दो साल पे हमने देखा बहुत अलग अलग न्यू न्यू सेक्टर में कंपनी एंट्री लिया, चाहे हम बात करें रिलायंस रिटेल के थ्रू हो या रिलायंस का जो पावर सेक्टर के बिजनेस है उसके थ्रू, और बहुत सारे छोटे बड़े कंपनीज को खरीदारी भी किया। और इससे फ़ायदा होगा रिलायंस इंडस्ट्री को भी लॉन्ग टर्म में, और उसके साथ साथ रिलायंस इंडस्ट्री की शेयर होल्डर को भी लॉन्ग टर्म में। तो जिस वजह से इसके पहले भी मैं कई बार बोला था कि अगर आपका टारगेट या पर्पस लॉन्ग टर्म का है तभी जाके रिलायंस इंडस्ट्री में इन, यहाँ पे एंट्री लीजिए या खरीदारी कीजिए। आखिर अगर हम बात करें शॉर्ट टर्म में आपको यहाँ पे कोई बोल नहीं सकता, मतलब शेयर में कभी भी गिरावट हो सकता है, कभी भी तेज़ी भी हो सकता है, क्योंकि डीमर्ज बहुत जल्दी होगा। अब देखिए डीमर्ज के पहले शेयर के अंदर गेन होने का मोस्ट प्रॉब्ली चांस है। अब देखिए मार्केट का कोई भरोसा नहीं है, जिस वजह से इस टाइप की शेयर आपको लॉन्ग टर्म में सबसे ज़्यादा गेन दे सकता है। चाहे आप इसका लॉन्ग टर्म का रिटर्न देख सकते हो, चाहे आप लॉन्ग टर्म में अगर हम बात करें सेल्स ग्रोथ भी अच्छा है, कंपनी का प्रॉफिटेबल कंपनी है, बड़े कंपनी है, और फंडामेंटल को लेकर तो यहाँ पे कोई सवाल ही नहीं उठता। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए एकदम टॉप नॉच कंपनी है। बाकी शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स के लिए मैं यहाँ पे अवॉइड करने का ही रिकमेंड दूंगा। नेक्स्ट ईयर दोस्तों एक बहुत शानदार जो कि छोटा सा IT sector की कंपनी जिसका नाम है वेरानियम क्लाउड लिमिटेड। तो कंपनी अच्छी कंपनी है, ज़्यादा पुराना लिस्टेड कंपनी नहीं, और सबसे बड़ी बात यह कि प्रॉफिटेबल कंपनी। कंपनी का अगर हम बात करें मार्केट का आप देख सकते हो लगभग सात सौ सत्रह करोड़। अब देखिए कहीं ना कहीं दोस्तों कोई भी बड़े कंपनी को उठा के देख लीजिए, कहीं ना कहीं छोटा सा ही शुरुआत किया। आज की रेट में सात सौ सत्रह करोड़ हो सकते हैं कि कल बढ़ते बढ़ते सात हज़ार करोड़ में पहुंच गया, ये कोई इंपॉसिबल वाली बात नहीं है। पी रेशियो थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। बाकी बात करें आर ओ सी ये आरओई कंपनी का एकदम ठीक ठाक है, ठीक ठाक मतलब बहुत ज़्यादा ही अच्छा है। डिविडेंड भी कभी काफ़ी अच्छा यहाँ पे कंपनी दे दे देता है कभी कभी। अब देखिए ज़्यादा पूरा लिस्टेड नहीं है। आज की डेट पे जो इंपॉर्टेंट अपडेट आया कि ये कंपनी ने one is to one ratio में एक तो बोनस शेयर का अनाउंसमेंट किया, उसके साथ साथ one is to two ratio में स्टॉक स्प्लिट का भी अनाउंसमेंट किया अपने शेयर होल्डर के लिए। तो यहाँ पे मैं आपको एक बार दिखा के रखना चाहता हूँ कौन सा कंपनी का नाम, तो आप देख सकते हो। आज के दिन पे दोस्तों ये न्यूज़ आया है, कंपनी ने इस नोटिस में कोई भी रिकॉर्ड डेट या एक्स डेट मेंशन नहीं किया। तो कहीं ना कहीं दोस्तों शेयर के अंदर भी आपको अच्छा तेज़ी देखने को मिल सकता है। मैं आपको इसका मैक्सिमम रिटर्न यहाँ पे आपको दिखा के रखना चाहता हूँ। तो देखिए शेयर लिस्ट हुआ था, ज़्यादा पुराने बात नहीं है, लास्ट ईयर सितंबर 22 में यहाँ पे आप देख सकते हो एक सौ इकतालीस रुपये पे। उसके बाद देखिए शेयर बढ़ते बढ़ते कहीं ना कहीं ऑलमोस्ट चौदह सौ रुपये तक पहुँच गया था। ये देखिए डेढ़ हज़ार। उसके बाद देखिए मार्केट में गिरावट हुआ, IT sector में खास करके गिरावट हुआ और शेयर के अंदर आज की डेट पे गिरते गिरते सात सौ तक पहुंच चुका। अब देखिए छोटे कंपनी है तो यहाँ पे गिरावट बहुत ज़्यादा हो जाता है। अब जैसे रिकवर होगा वैसे ही आपको बहुत फास्ट आपको रिकवरी दिख जाएगा। तो देखिए इन्वेस्ट करने से पहले अच्छे से इसको बस स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद ही दोस्तों इन्वेस्ट करने की मैं आपको रिकमेंड करूँगा। बाकी देखिए इन्वेस्ट करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी ज़रूर कंसल्ट करना। बाकी पॉजिटिव पार्ट देखिए, नेगेटिव पार्ट देखिए, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना। नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट, आज की डेट पे सबको चौंका के रख दिया इंडियन एनर्जी एक्सचेंज का शेयर, जहां पे लास्ट छः महीने, सात महीने, आठ महीने तो आराम से हमने देखा शेयर के अंदर दस तो छोड़िए पाँच परसेंट की भी तेज़ी देखने को नहीं मिला। आज की डेट पे सीधा सीधा दस साढ़े दस परसेंट ऊपर जाके शेयर क्लोजिंग दिया और शेयर लास्ट डे जो क्लोजिंग था, प्रीवियस डे क्लोजिंग अप्रॉक्सीमेटली एक सौ छत्तीस के आसपास था, सीधा सीधा डेढ़ सौ के ऊपर निकल गया। मतलब दो दो इंपॉर्टेंट लेवल आज ब्रेक करके ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। आप पूछोगे इतना तेज़ी क्यों? क्योंकि कंपनी का मतलब आई एक्स का आप देख सकते हो कुछ इंपॉर्टेंट डेटा आज रिलीज़ हुआ और वो डेटा के ऊपर बेस करके इतना ज़्यादा डिमांड हमें देखने को मिला। तो देखिए न्यूज़ का हेडलाइन कुछ ऐसा है कि average electricity price on IEX during financial year 23 rose 35%। तो इलेक्ट्रिसिटी का जो कॉस्ट है, प्राइस है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। और बात यह है कि सप्लाई डाउन है और डिमांड बहुत हाई है। और आप समझ सकते हो जो यहाँ पे कॉमर्स का स्टूडेंट होगा या इकोनॉमी का स्टूडेंट, वो अच्छे से समझ सकता है कोई भी प्रोडक्ट या कोई भी चीज़ का अगर सप्लाई कम हुआ, डिमांड बहुत ज़्यादा हुआ, तो उसका इम्पैक्ट कैसा होता है उसके प्राइस के अंदर। तो वही ठीक सेम टू सेम हमें देखने को मिला। आप देख सकते हो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर हम बात करें थर्टी फाइव परसेंट दोस्तों जंप देखने को मिला आज की डेट पे पर इलेक्ट्रिसिटी, मतलब यहाँ पे जो यूनिट है किलोवाट पर आवर, तो वो लगभग फाइव पॉइंट नाइन जीरो रुपीज़ के आसपास पर यूनिट यहाँ पे देखने को मिला। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे बढ़ चुका है, डिमांड बहुत ज़्यादा है, उसके साथ साथ सप्लाई थोड़ा कम है, जिस वजह से ये सारे हमें तेज़ी देखने को मिला। बाकी बात करें देखिए इसके पहले भी बहुत सारे इन्वेस्टर्स काफ़ी हाई लेवल पे बाई किया था, उसके बाद हमने देखा कंपनी का मार्केट शेयर में गिरावट हुआ, कंपनी की यहाँ पे कुछ मार्जिन इश्यूज भी चल रहा था, जिस वजह से शेयर एकदम गिरते गिरते एक सौ तीस पैंतीस तक पहुँच गया था। तो देखिए इमीडिएटली खरीदारी करने का मैं आपको रिकमेंड नहीं दूंगा, एक ही बात बोलूँगा, आपके पास अगर शेयर है आई एक्स का, अभी बस वेट एंड वॉच कीजिए, आपके पास अगर है तो होल्ड करें, इमीडिएटली बाई करने की गलती मत करना, क्योंकि आगे बात करें एक सौ साठ के आसपास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है, ये रेजिस्टेंस अगर ब्रेक करके शेयर ऊपर जा पाया तभी जाके दोस्तों यहाँ पे आप छोटा मोटा इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हो, ठीक है। फिर भी मैं आप बोलूँगा कि कंपनी का पहले बैलेंस शीट भी चेक करना चाहिए क्वार्टर फोर का, उसके बाद ही।
नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट वरुण बेवरेज के ऊपर। तो इसके ऊपर भी आप में से बहुत सारे इन्वेस्टर्स दोस्त जो है कमेंट में पूछ रहा था कि सर आज की डेट में अचानक क्या हो गया, वरुण बेवरेज जो कि लास्ट डे ब्रेकआउट दिया, शेयर अपना ऑल टाइम हाई भी टच किया, अचानक से आज गिर गया। तो देखिए यहाँ पे कोई बहुत बड़ा रीज़न नहीं है, नॉर्मली एक दिन ब्रेकआउट हुआ, उसके नेक्स्ट डे थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला। मैं अच्छे से चेक किया, कंपनी का कोई इंटरनल इशूज़ नहीं है, कोई भी इंटरनल कोई न्यूज़ नहीं आया, ना कोई कंपनी का सेल्स का अपडेट आया, ऐसा कुछ भी नहीं है। सीधी सी भाषा में शेयर का जो प्रॉफिट मतलब लास्ट डे जो ब्रेकआउट देखने को मिला उसके ऊपर एक छोटा सा प्रॉफिट बुकिंग आज देखने को मिला, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कल की डेट पे शेयर टच किया था चौदह सौ चौहत्तर रुपये का लेवल, आज ऑलमोस्ट चौदह सौ पचास के आसपास एकदम पैरेलल ओपन हुआ, मतलब फ्लैट ओपन हुआ, कोई बहुत बड़ा ऊपर नीचे ओपन नहीं हुआ। उसके बाद मार्केट के अंदर तेजी था, बट फिलहाल वीबीएल की शेयर थोड़ा थोड़ा करके नीचे की तरफ आके क्लोजिंग दिया। तो देखिए इस टाइप की शेयर लॉन्ग टर्म में आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिल सकता है और बहुत ही कंसिस्टेंट रिटर्न देने वाला शेयर। तो देखिए इसके पहले भी मेरा रिकमेंडेशन था, कहीं ना कहीं आज भी जारी है। लास्ट एक साल पे आप देख लीजिए 118% का रिटर्न, पाँच साल की बात करें कितना कंसिस्टेंट रिटर्न दिया। तो इस टाइप की शेयर हमेशा पोर्टफोलियो में होना चाहिए, बट हाँ ये भी ध्यान में होना चाहिए कि बहुत ज़्यादा ओवर वेटेज ना दे, छोटा मोटा इन्वेस्ट कर सकते हो, इस जो छोटा मोटा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले इसके फ़ायदा उठा के, बाकी अच्छे से स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद ही जाके इन्वेस्ट करना। ऐसा कोई बहुत बड़ा न्यूज़ नहीं है, तो जिस वजह से डरने की बिल्कुल ही जरूरत नहीं है। वीवीएल के बाद हम बात करेंगे संवर्धना मदरसन नहीं हमारे Motherson Sumi के ऊपर। तो बहुत सारे इन्वेस्टर्स दोस्त जो है मुझे अक्सर कमेंट में पूछ रहा था कि सर Motherson Sumi के ऊपर कुछ अपडेट दीजिए। लास्ट पाँच दिन पे देखिए शेयर सात आठ परसेंट बढ़ चुका है, मतलब अगर हम पाँच दिन पहले की बात करें शेयर गेट ऑलमोस्ट पहुंच गया था 63, इवन उसके पहले की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो शेयर 62, 61 रुपीज़ के आसपास पहुंच गया था। आज के रेट में करीब करीब 68 रुपीज़ के आसपास पहुंच चुका है, ठीक है। तो एक अच्छा गेन लास्ट चार पाँच दिन पे देखने को मिला। तो देखिए अभी धीरे धीरे जैसे हमने देखा कि मार्केट के अंदर रिकवर हो रहा है। अब देखिए नो डाउट कंपनी अच्छी कंपनी है, एक टाइम पे काफ़ी अच्छा रिटर्न देने वाला भी शेयर था, कंपनी डिविडेंड भी कभी कभार दे देता है ठीक ठाक। तो देखिए कंपनी का आज की डेट पे जो मेन प्रॉब्लम है ना वो ग्लोबल मार्केट के लिए है, मतलब ग्लोबल मार्केट में जो रॉ मेटल प्राइस अचानक से बढ़ गया था, जिस वजह से बेसिकली हमने देखा कंपनी को बहुत ज़्यादा दिक्कत की सामना करना पड़ा। इवन कंपनी का जो मार्जिन है वो भी काफ़ी हद तक डाउन हुआ। अब देखिए लास्ट ईयर पे हो सकता है कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी का रिजल्ट काफ़ी ठीक ठाक था, but quarter on quarter basis पे दिसंबर क्वार्टर में रिजल्ट ठीक ठाक नहीं था। तो इस बार देखना होगा कि क्वार्टर फोर में कंपनी का परफॉर्मेंस क्या। अब देखिए ईयर ऑन ईयर पे अच्छा होने के चांस है, most of the chance, but quarter on quarter पे अगर ठीक ठाक हो गया तो कहीं ना कहीं दोस्तों शेयर के अंदर जंप आ सकता है। अब देखिए ऊपर की तरफ अगर हम बात करें इमीडिएट जो टारगेट रहेगा अस्सी रुपये के ऊपर यहाँ पे स्टेबल होना है, क्योंकि अगर आप देखोगे लास्ट एक महीने या छः महीने आप चार्ट पैटर्न उठा के देख लीजिए, शेयर देखिए अस्सी के ऊपर बहुत बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, बार बार हमने देखा इसी लेवल पे रेजिस्टेंस फेस किया। तो इमीडिएट अगर हम टारगेट की बात करें अस्सी के आसपास होने का चांस है। इवन कुछ दिन पहले भी हमने देखा एक बहुत बार ब्लॉक डील हुआ था, एक बहुत बड़ा इन्वेस्टर्स जो ग्रुप है अपना स्टेक सेल किया, जिस वजह से भी बेसिकली शेयर के अंदर गिरावट हुआ था। बाकी बात करें यहाँ पे इमीडिएटली बाई मत करना, आपके पास अगर शेयर है तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें। लास्ट एंड फाइनल अपडेट दोस्तों हम शुरू करेंगे, पर उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। दो दिन पहले हमने देखा डी मार्ट के अंदर काफ़ी अच्छा तेज़ी, शेयर पहुंच गया था साढ़े तीन हज़ार के ऊपर। आज के रेट में अचानक से गिरावट, भैया हु क्या हुआ क्या? तो इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न है। डीमार्ट के अंदर देखिए लास्ट डे हमने देखा था कंपनी का जो सेल्स का रिपोर्ट आउट हुआ था, नो डाउट अच्छी बात है, सेल्स के अंदर काफ़ी अच्छा ग्रोथ भी देखने को मिला फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी थ्री में क्वार्टर फोर के अंदर आप देख सकते हो ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट के आसपास रेवेन्यू के अंदर ग्रोथ हुआ। बहुत अच्छी बात है, बहुत जल्दी कंपनी का रिजल्ट भी आउट होगा, होपफुली रिजल्ट अच्छा आएगा। बात यह है कि सिटी, सिटी ग्लोबल ने यहाँ पे सेल का रिकमेंड दे दिया, तो आप समझ सकते हो जिस वजह से उसका इंपैक्ट आज हमें देखने को मिला। बेसिकली जो सेल्स का रिपोर्ट आउट हुआ था उसका इंपैक्ट देखने को नहीं मिला, उसका इंपैक्ट तो पॉजिटिव ही था और उसका इंपैक्ट हमें पहले ही देखने को मिल गया था। आप देख सकते हो ट्वेंटी परसेंट की ग्रोथ मतलब काफ़ी अच्छी ग्रोथ था। दस हज़ार तीन सौ सैंतीस करोड़ का कंपनी का सेल्स हुआ, जो कि ईयर ऑन ईयर बेस पे आप देख सकते हो ट्वेंटी परसेंट का ग्रोथ। अब उसके साथ साथ सिटी ने यहाँ पे क्या किया कि इसके ऊपर सेल का रिकमेंडेशन दे दिया और टारगेट प्राइस दिया भैया नीचे, डाउनग्रेड कर दिया और जैसा होना था वैसा ही हो गया। तीन हज़ार तीन सौ साठ का टारगेट दिया और कहीं ना कहीं आज शेयर इसी रेट के आसपास हमने देखा क्लोजिंग भी दिया है, ठीक है। तो ये है मेन रीजन आज शेयर के अंदर गिरावट के पीछे। बाकी बात करें अच्छी कंपनी, यहाँ पे आप लॉन्ग टर्म के लिए जा सकते हो, शॉर्ट टर्म का शेयर नहीं है। मैं इसके पहले भी बोला हूँ लास्ट एक साल में हो सकता है शेयर में गिरावट मतलब यहाँ पे देखने को मिला, पर एक अगर आप पाँच साल का रिटर्न्स या उसके भी पहले का रिटर्न देखोगे, कंपनी ऑसम कंपनी है, सॉलिड कंपनी है, बहुत ही कंसिस्टेंट रिटर्न देने वाला शेयर है, तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को ज़्यादातर यहाँ पे बेनिफिट मिल सकता है। बाकी दोस्तों इस वीडियो के यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।